Hello and welcome to online Adda for study. दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPTET 2019 के फॉर्म्स को लेकर। जैसा कि आप सभी को पता है कि फॉर्म प्रोसेस शुरू हो गया था, प्रोसेस लगभग समाप्त होने वाला है। अब अक्सर क्या होता है, मैंने जब एक फॉर्म फिलअप का वीडियो बनाया था, मैंने आपको बताया था कि फॉर्म आपको कैसे भरना है और ये भी बताया था कि गलतियां नहीं करनी है। लेकिन गलतियां दोस्तों हो जाती क्योंकि इंसान गलतियों का पुतला है। मुझसे भी बहुत सारी गलतियां हुई हैं, लेकिन अब उसको सुधारना कैसे है। हर बार मेरे पास बहुत सारे कमेंट आते हैं, कुछ छात्र पूछते हैं सर मैंने नाम गलत डाल दिया, कोई कहता है मम्मी का नाम गलत हुआ, कोई कहता है पापा का नाम गलत हो गया, तो कभी कहता है कोई रोल नंबर मिस्टेक हो गई सर एक अंक आगे हो गया, कोई कहता है 343 का 433 हो गया है। तो कहने का मतलब है ऐसी छोटी छोटी गलतियाँ आती रहती हैं। उनका सवाल होता है कि सर फॉर्म रिजेक्ट तो नहीं होगा। अब ये चीज़ें मैं आप सभी को बता दूं कि जो आप सभी सवाल पूछते हैं उनमें से किसी किसी का आंसर हम दे देते हैं, लेकिन हर एक का आंसर नहीं दे पाते हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक बार फॉर्म फिलअप होने के समय जो आप सभी का बचा है उससे पहले मैं आपके सारे के सारे डाउट एक वीडियो के अंदर ला करके क्लियर कर दूँ। तो सुबह दोस्तों मैंने आप सभी से प्रॉमिस किया था, जिस दिन हम प्रॉमिस करते हैं उस दिन आप सभी को हंड्रेड परसेंट वीडियो ला करके दे देते हैं। तो फिलहाल हम बात करने वाले हैं UPTET को लेकर। अगर आपने ये गलतियाँ की हैं तो क्या फॉर्म रिजेक्ट होगा? अगर फॉर्म रिजेक्ट होगा तो हम कैसे बचा सकते हैं, क्या हमारे हाथ में है? तो पहली चीज़ सबसे पहले मैं आप सभी को पहला बता देना चाहता हूं, अगर आपने कोई गलती की है, काम डाउन, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये नहीं है कि आपने एक बार दोबारा फॉर्म डाल दिया, जल्दीबाजी भरते भरते दोबारा दूसरा भी गलत हुआ, फिर तीसरा ही फॉर्म डाल दिया। एक बच्चे का मुझे मैसेज कमेंट आया, सर मैंने चार बार फॉर्म भरा, चार बार मेरी गलतियाँ, मैं क्या करूँ? तो कहने का मतलब है कि जल्दीबाजी नहीं करनी है, सोचिए समझिए। इतना समय है, अब अगर 24 घंटे में दोस्तों आप 24 फॉर्म भर सकते हैं तो अभी तो 4-5 दिन का समय आपके पास शेष है। तो पहली चीज़, फॉर्म रिजेक्ट कब होता है? जो लोग कहते हैं सर मेरा नाम गलत हो गया है, जो लोग कहते हैं सर मेरा ये हुआ है, देखो फॉर्म उसमें रिजेक्ट कभी नहीं होता है। अगर आपका नाम गलत होगा चल जाएगा, अगर आपने मार्क्स गलत डाल दिए तब भी फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, अगर आपने रोल नंबर गलत डाल दिया है तब भी आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, ठीक है ना। फॉर्म रिजेक्ट होने के सिर्फ दो कारण होते हैं, वो मैं आपको बताऊंगा। उसके अलावा तीसरा कोई कारण ही नहीं होता फॉर्म रिजेक्ट होने का, या फिर आपने फीस पेमेंट नहीं की होगी। पहली चीज़, अगर आपके फोटो में प्रॉब्लम है या सिग्नेचर में प्रॉब्लम है तो दोस्तों आपका जो है फॉर्म रिजेक्ट होने की संभावना होती है, जिसमें से 90% केसेस में फोटो की वजह से जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाता है। सिग्नेचर का भी 10% का रोल नहीं होता है, मैं तो 10% लेकर के चल रहा हूँ, ठीक है। अगर आपने कोई मार्कशीट नंबर गलत डाल दिया तब भी आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, लेकिन जब आप UPTET की मार्कशीट लेने जाएंगे उस समय आपको प्रॉब्लम देखने के लिए मिलेगी और वहाँ पर दोस्तों आप सभी को देखना होगा। पहली चीज़, फोटो को लेकर मैं आपकी एक डाउट क्लियर करूँ। अगर फोटो आपका ब्लर, ब्लर मतलब धुंधला, अगर आपका फोटो धुंधला है तो बिल्कुल 100% चांस है आपका दोस्तों जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा। दूसरी चीज़, अगर आपका फेस क्लियर होने के साथ साथ आपका बैकग्राउंड ठीक नहीं है, जैसे कि होता है कई बार मोबाइल से फ़ोटो ले लेते हैं, मोबाइल से फ़ोटो लेने के बाद में क्या होता है कि हमारे पीछे कुछ और सीनरी सी बनी हुई है, अगर आपके पीछे वाइट या स्काई कलर का बैकग्राउंड या दोनों में से कोई एक कलर का बैकग्राउंड होगा तो आपका फ़ोटो रिजेक्ट नहीं होगा। अगर इसके अलावा कुछ होता है तो दोस्तों वहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिल सकता है। तीसरी चीज़ मैं आप सभी से कहना चाहूँगा, स्पेक्स को लेकर छात्र परेशान हो रहे थे। देखो नज़र का चश्मा होता है, अगर आप उसमें फ़ोटो खिंचवाओ कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप लगाओगे धूप वाला चश्मा तो हंड्रेड परसेंट आपका जो फोटो वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो फोटो को लेकर सबसे बड़ा सवाल ये होता है कि हम जब मोबाइल से स्कैन करते हैं तो क्या होता है कि वहाँ पर थोड़ा सा ब्लर आ जाता है। जब हम उसको जूम करेंगे तो उसमें प्रॉब्लम आएगी। अगर मोबाइल की क्वालिटी अच्छी है तो दोस्तों वो उसमें भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो कहने का मतलब है अगर आपने साइबर कैफ़े में जाकर के फ़ोटो स्कैन करा के अच्छे से भर दिया है तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। बस आपको ये देखना है कि आपका जो बैकग्राउंड है वो अच्छा होना चाहिए, फ़ोटो ब्लर ना हो, मतलब धुंधली ना हो, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। बस एक दो केस में दोस्तों फॉर्म जो रिजेक्ट होता है। अब आते हैं दोस्तों हम अगली तरफ जो आप सभी के सामने सिग्नेचर को लेकर। कुछ छात्रों का कहना था कि सर मैंने सिग्नेचर जो है ब्लैक पेन की जगह ब्लू पेन से कर दिए हैं। देखो अगर आपने ब्लू पेन से कर दिए तब भी आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, पहली चीज़ आप समझ लीजिए। अगर आपने ब्लैक से किए हैं वेल एंड बेटर, कोई दिक्कत ही नहीं आने वाली है। दूसरी चीज़, अगर आपका signature out of the way जाकर के दोस्तों आधा सिग्नेचर अंदर बाहर है तब भी आपका जो है सिग्नेचर की वजह से फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। पहली चीज़ मैं आप सभी को बता दूँ क्योंकि सिग्नेचर से हम जो आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं कि भाई बंदे का सिग्नेचर ऐसा ही है या वैसा होगा, तो इस वजह से आपको सिग्नेचर में प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन कुछ लोगों का कहना यह था कि सर हमारा जो फोटो है फोटो के ऊपर सिग्नेचर हो रहा था, हमने वो वाला फोटो जो अपलोड कर दिया है और साथ में अलग से सिग्नेचर भी डाल दिया है, और जिन्होंने अलग से सिग्नेचर नहीं डाला उनको डालना ही पड़ेगा क्योंकि अलग से दोस्तों आपको अपलोड करना पड़ेगा। अब बात आती है क्या वो फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। देखो अगर आपका जो सिग्नेचर फेस के ऊपर नहीं होगा, मतलब फेस अगर आपका क्लियर है, जो आपका फेस होता है उस पर अगर आपका जो सिग्नेचर है वो नहीं होगा तो किसी भी कीमत पर आपका फोटो रिजेक्ट नहीं होने वाला है। तो पहली चीज़ मैंने आप सभी को बता दी फ़ोटो को लेकर अगर आपने मोबाइल से स्कैन किया तो साफ होना चाहिए। साइज़ दोस्तों आप सभी ने वही डाला होगा जो एज मेंशन किया गया था, अगर उससे ज़्यादा होगा तो उसने बिल्कुल नहीं उठाया होगा सिस्टम ने, ठीक है। दूसरी चीज़ आ जाती है, दूसरा हमारा पॉइंट आता है फोटो सिग्नेचर मैंने क्लियर कर दिया है। अगर किसी ने फोटो के ऊपर साइन कर दिया, अगर फेस के ऊपर साइन है तो दोबारा से ऑब्वियसली आपको फॉर्म भरना पड़ेगा और वो उसका उसको समझने के लिए आपको पाँचवें पॉइंट तक पहुंचना होगा, तो वीडियो में बने रहिए। अगला पॉइंट आता है नाम पता रोल नंबर में अगर मार्कशीट में गलतियां की हैं तो अब हम क्या करें। देखो अगर आपके नाम में गलती है तो देखो आपको दोबारा फॉर्म भरना चाहिए। आप जब UPTET का सर्टिफिकेट लेने जाएंगे, जब आप अपने ओरिजिनल वहाँ पे दिखाएंगे डॉक्यूमेंट्स तो उसके अंदर आपका नाम अलग होगा तो दिक्कत आएगी, तो आपको फॉर्म दोबारा भरना चाहिए, पहली चीज़। अगर रोल नंबर में गलती है तब भी दोस्तों आपको जो है दिक्कत आ जाएगी। अगर मार्कशीट के नंबर गलत डाल दिए तो ये तो सबसे बड़ी गलती है, वहाँ पे भी आप सभी को दिक्कत देखने के लिए मिलेगी। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपको जो फॉर्म फिलअप दोबारा से करना पड़ेगा। तो आग, अगले पॉइंट अगर हम बढ़ते हैं, अगर गलती से हमने दो बार भर दिए तो आप ऊपर वाले जो है वो तीसरे पॉइंट में आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि पहले में अगर हमने गलती की, अब दोबारा से हमने दूसरा फॉर्म भर दिया, अब क्या हुआ कि जो पहला गलत था तो अब दूसरे में से कौन सा हमारा मान्य होगा। मतलब कहने का ये है कि अगर आपने पहला फॉर्म भरा उसके अंदर कोई गलती हुई, आपने उसको बचाने के लिए दूसरे में बिल्कुल अच्छे तरीके से भर दिया, अब दोनों में से कौन सा आपका बचेगा? मतलब कहने का जो अंतिम तौर पर वहाँ पे लिखा होता है प्रोविजनली एक्सेप्टेड, इसका हिंदी में मतलब होता है अंतिम रूप से उन्होंने स्वीकार किया हुआ है। तो अंतिम वाला जो आपका होगा उसको आपको जो है एक्सेप्ट कर लिया जाएगा, बाकी जो होंगे उनको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। मतलब उससे पहले आपने दूसरा जो भरा है उसको जो एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। अब बात आ जाती है चौथे पॉइंट की तरफ अगर हम बढ़ते हैं, पेमेंट सक्सेस होने पर प्रोसेस कंप्लीट ना होने पर तो दिक्कत क्या होगी। अब प्रॉब्लम क्या आती है, कुछ लोग कहेंगे सर मेरा पेमेंट हो गया लेकिन प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो पाया, तो क्या फॉर्म पूरा भर गया है? बिल्कुल नहीं भरा है। पहले के ज़माने में क्या होता था, अगर आपने एसएससी के एग्ज़ाम दिए होंगे उसमें क्या होता है पूरा प्रोसेस करवा लेते हैं वो, उसके बाद में आपसे पेमेंट मांगते हैं। अब उसमें क्या होता है, पेमेंट सक्सेस होने पर आपका अगर प्रिंट नहीं भी निकलता है तब भी आपका फॉर्म वहाँ पर एक्सेप्ट हो जाता है। लेकिन इसके अंदर केस दूसरा है, इसमें आपको फर्स्ट स्टेप भरने के बाद दूसरा स्टेप पेमेंट करनी है, पेमेंट के बाद में अपनी एडिशनल डिटेल डालनी है जिसके अंदर आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन डालोगे, फोटो डालोगे, सिग्नेचर डालोगे, तब जाके आपका फॉर्म कंप्लीट होगा, लेकिन उससे पहले नहीं होगा। ठीक है, अगर आपने गलती की है कि भाई आप सोचो पेमेंट सक्सेस होने हो गई है, आगे का प्रोसेस नहीं हो पाया, किसी तरीके से नहीं खुल पाया है, तो आप एक काम करिए दोबारा से फॉर्म भरिए। उसको लेकर पांचवा पॉइंट आपका मैं क्लियर कर दूंगा, क्योंकि अब सवाल आएगा तीसरे वालों, जैसे मैंने कहा कि अगर आपने कोई गलती की है तो आप दोबारा से फॉर्म भर दो। अब दोबारा फॉर्म भरेंगे तो मैंने आपको बताया कि दूसरा वाला आपका मान्य हो जाएगा। अब उनके मन में सवाल होगा कि अगर हमने दो बार पेमेंट की है तो फीस वापस आएगी कि नहीं आएगी। देखो साफ साफ उसके अंदर ये लिखा होता है, पहली चीज़ मैं आप सभी को बता दूं, हर बार की तरह उसके अंदर मेंशन होता है कि अगर आप कोई गलती करेंगे तो आपको सुधार का मौका नहीं दिया जाएगा। लेकिन गलतियां तो हम करते हैं, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में कहा हम इंसान हैं तो गलतियां हमसे हो जाती हैं। लेकिन अब उसका यहाँ पे याद आपको ये रखना है कि अगर आप दोस्तों गलती कर रहे हैं उसको आप छुपा करके जाएंगे तो आगे जाके आपको प्रॉब्लम आ जाएगी। अगर आप नाम रोल नंबर वगैरह होगा तो फॉर्म तो रिजेक्ट नहीं होगा, लेकिन बाद में आपको दिक्कत देखने के लिए मिलेगी। तो अब उससे बचने के लिए आप दोबारा फॉर्म भर सकते हैं। तो मैंने बताया दूसरा आपका मान्य रहेगा। अब दो बार दोस्तों अगर आप पेमेंट करते हैं तो फीस वापस आएगा कि नहीं आएगा, ये सवाल काफ़ी ज़्यादा पेचीदा रहता है। पिछली बार की मैं आपको आप सभी को बताना चाहूँगा, पिछली बार क्या हुआ था, काफ़ी लोगों ने दो दो तीन तीन बार फॉर्म भरना पड़ा था, क्योंकि आप सभी को पता है उसके बाद वैकेंसी आई थी उनहत्तर हज़ार, है ना। तो उसके अंदर क्या हुआ कि काफ़ी लोगों की गलतियाँ थी, उन्होंने फॉर्म भरा, हालांकि उन्होंने कहा था कि फ़ीस जो है वापस नहीं होगी, लेकिन उसके बाद में उन्होंने जो है देखा कि अगर एक एक नाम से दो दो फॉर्म आए हुए हैं तो उसके बाद उन्होंने इस बात को ध्यान में रखते हुए कहा कि भाई जिनका एक एक से ज़्यादा फॉर्म भरे गए हम उनके पैसे वापस कर देंगे। उनकी दोस्तों विंडो ओपन की गई थी और बाद में जो पेमेंट है वो रिफंड कर दी गई थी पीएनबी की तरफ से। लेकिन फॉर श्योर मैं आप सभी को कहना चाहूँगा, इसमें बिल्कुल श्योर नहीं कह सकता कि इस बार भी आपको पेमेंट वापस करेंगे कि नहीं करेंगे, लेकिन अगर गलती हुई है तो आपको वहाँ पर सुधारना तो पड़ेगा, इससे कि आपको आने वाले समय प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन ज़्यादातर केसों में आपकी पेमेंट वापस कर दी जाएगी। पहली चीज़ आपकी मैंने ये क्लियर कर दी है। दूसरा केस क्या आ जाता है, कुछ लोगों का ये भी कहना था कि हमने सारा प्रोसेस कंप्लीट कर लिया सर, लेकिन उसके बाद में प्रिंट नहीं निकल पाया, तो क्या हम प्रिंट रहने दें? देखो अगर आप प्रिंट रहने दोगे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आने वाले टाइम में आप रजिस्ट्रेशन नंबर अपने नंबर से देख लोगे। लेकिन जब आप UPTET का सर्टिफिकेट लेने जाते हैं ना, तो उस टाइम बहुत ज़्यादा समस्या देखने के लिए मिलती है। आपको एडमिट कार्ड मंगवाते हैं, प्रिंट मंगवाते हैं। इन केस अगर आपका एडमिट कार्ड भी खो जाता है तो आपको वहाँ प्रॉब्लम देखने के लिए मिलेगी। तो इससे अच्छा ये है कि आप प्रिंट आउट कैसे ना कैसे करके निकाल लीजिए। अगर सिस्टम डिनाई कर रहा है तो आप ट्राई करिए, रात के समय ट्राई करिए, आपका काम हो जाएगा। काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम आई थी, ओटीपी नहीं आ रहा, तो ओटीपी को लेकर मैंने अपने पहले ही वीडियो में बता दिया था कि जो ओटीपी आएगा वो आपकी मेल आईडी के ऊपर आएगा। अब सवाल उठता है, कुछ लोगों का बाद में सवाल आएगा, अभी नहीं आएगा, जब ये कंप्लीट हो जाएगी तो कुछ लोग कहेंगे सर मेरा नंबर बंद हो गया, कुछ लोग कहेंगे मेरी ईमेल आईडी बंद हो गई। देखो UPTET में इतनी कोई प्रॉब्लम नहीं आती। अगर आपका नंबर बाद में बंद हो जाए, ईमेल आईडी भी अगर बाद में बंद हो जाती है, तब भी आपको कोई केस देखने के लिए नहीं मिलता है, क्योंकि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपके पास होना चाहिए, उससे आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं और बाकी की चीज़ें दोस्तों आप सभी के सामने आती रहती हैं। तो फिलहाल इस वीडियो के अंदर जितनी भी दोस्तों आपने अपना गलती की है उनको सुधारने के लिए मैंने आप सभी को सारी की सारी चीज़ें समझा दी हैं और साथ में रिजेक्ट होने के जो तरीके वो भी आपको बता दें कि इन वजह से आपका रिजेक्ट हो सकता है, अदरवाइज़ कोई और केस इसके अंदर नहीं निकल करके आएगा। तो UPTET का अगर आपने फॉर्म भरा है तो मुझे पता है कि आप दोस्तों इन चीज़ों को अगर फॉलो करेंगे तो आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आप सभी को लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते हैं। सो गाइस फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, tata, bye bye and thank you, thank you for watching this video.